14 जून 2020 को एक्टर sushantsinghrajput का निधन हुआ था। इस खबर ने उनके हर फैन को झकझोर कर रख दिया था। लेकिन इस घटना के लगभग 34 दिनों के बाद film Dil bechara रिलीज हुई थी। sushantsinghrajput की यह आखिरी film थी। 24 जुलाई 2020 को लॉकडाउन लगा था, इसीलिए मेकर्स ने film को ओटीटी पर रिलीज किया। film Dil bechara की कहानी दिल को छू लेने वाली थी। जब सुशांत सिंह के निधन के बाद ये film ओटीटी पर आई तो बताया गया कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार क्रैश कर गया था। इस film को पहले दिन लाखों लोगों ने देखा था। film की लीड एक्ट्रेस ने सुशांत को याद करते हुए एक पोस्ट भी शेयर किया है। Sanjana Sanghi ने कुछ तस्वीरें शेयर करते हुए लिखा, इस खास दिन को 4 साल हो गए हैं। आज मेरे लिए इस खूबसूरत जर्नी में डूबने का दिन है। Dil bechara और किसी बसु को आप सभी ने जो प्यार दिया है उसके लिए बहुत ज्यादा आभार। मैं अपने दिल से जो एक्साइटमेंट महसूस कर रही हूँ मैं उसे नहीं बता सकती। आप सभी ने मुझे आपको एंटरटेन करने का मौका दिया, थैंक यू। 1 लाख से भी ज्यादा मिस यू सुशांत। अगर आपने ये film अभी तक नहीं देखी है तो इसे डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं। मुकेश छाबड़ा के निर्देशन में बनी इस film में sushantsinghrajput, Sanjana Sanghi लीड रोल में थे, जबकि सैफ अली खान का इसमें कैमियो था।